ममता की जीत पर बंगाल को दूसरा कश्मीर कहने पर भड़के BJP विधायक। कंगना रनौत को कह डाला मूर्ख औरत। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की प्रचंड बहुमत से जीत पर कंगना रनौत ने भाजपा के समर्थन में ट्वीट किया था। इस ट्वीट में वो यहाँ तक लिख गई कि बंगाल में दूसरा कश्मीर तैयार हो रहा है। ज़ाहिर है उनके इस ट्वीट पर प्रतिक्रियाएँ आएँगी, लेकिन सबसे कड़ी और विरोध की प्रतिक्रिया भाजपा से ही आई है। यूपी के गोरखपुर शहर से भाजपा के विधायक डॉक्टर राधा मोहन दास अग्रवाल कंगना के इस ट्वीट पर इस कदर भड़क गए कि उन्हें मूर्ख औरत तक कह डाला। दो मई को हुई मतगणना में बंगाल में टीएमसी को मिली जीत के बाद कंगना ने एक के बाद एक कई ट्वीट किए। इनके ज़रिए कंगना ने बंगाल में भाजपा की हार पर अपना गुस्सा ज़ाहिर किया। कंगना ने यहाँ तक लिखा कि आने वाले दिनों में बंगाल में जो खूनी खेल होगा, उस पर आँखें बंद करना मुश्किल हो जाएगा। कंगना यही नहीं रुकी, उन्होंने लिखा, बांग्लादेशी और रोहिंग्या ममता की सबसे बड़ी ताकत है। जिस तरह की प्रवृत्ति दिख रही है, उससे साफ़ पता चलता है कि वहाँ हिंदू अधिक संख्या में नहीं है। आंकड़ों के अनुसार बंगाली मुसलमान पूरे भारत में सबसे गरीब और सबसे वंचित है। अच्छा है, दूसरा कश्मीर तैयार हो रहा है। कंगना के इन्हीं नफरती ट्वीट्स की वजह से ट्विटर ने कंगना के अकाउंट परमानेंटली सस्पेंड कर दिया है। कंगना के इस ट्वीट पर गोरखपुर के भाजपा विधायक डॉक्टर राधा मोहन दास अग्रवाल ने कड़ी आपत्ति जताई। उन्होंने जवाबी ट्वीट करते हुए अपनी टिप्पणी में लिखा, बहुत ही शर्मनाक कमेंट दिया है। इस मूर्ख औरत को इतनी बेहूदी बातें कहने के लिए चुनाव आयोग को इसके विरुद्ध सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। उन्होंने आगे लिखा, मैं BJP विधायक हूँ और जानता हूँ कि पीएम अमित शाह, जेपी नड्डा ने बहुत ही बड़प्पन के साथ ममता बनर्जी को जीत की बधाई। एक इंटरव्यू में भाजपा विधायक ने कहा कि चुनाव में हार जीत लगी रहती है। कंगना भाजपा की कथित समर्थक बनकर जो कुछ कह या लिख रही हैं, वो पार्टी को भी कतई स्वीकार्य नहीं हो सकता। ऐसी बातें कहकर सुर्खियों में बने रहने की उनकी आदत हो गई है। ये स्वीकार नहीं किया जा सकता है कि हम हार गए हैं तो बंगाल कश्मीर में बदल गया है। कंगना कभी महाराष्ट्र को कश्मीर बताती हैं तो कभी बंगाल को। ये बिल्कुल गलत बात है। हमारी लड़ाई टीएमसी और ममता बनर्जी से है। हम मजबूती से लड़ें। अब चुनाव खत्म हो गया, सबको बंगाल के लिए काम करना है। तो वहीं भाजपा विधायक ने कंगना की बातों पर चुनाव आयोग से संज्ञान लेने की मांग भी की। उन्होंने कहा कि कंगना जीत हार को मजहबी रंग दे रही हैं। बंगाल में 27 प्रतिशत ही मुसलमान हैं। क्या वहाँ सभी मुसलमानों ने उन्हें वोट दिया? फिर बाकी वोट ममता को कहाँ से मिले? कंगना की बातें किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं की जा सकती हैं। वो अपनी राजनीति कर रही हैं, लेकिन उन्हें लोकतंत्र की मर्यादा का ख्याल रखना चाहिए। BJP विधायक द्वारा कंगना को घटिया औरत कहे जाने पर क्या सोच रहे हैं आप? हमें कमेंट कर ज़रूर बताइए। अगर अभी तक आपने Khabar अड्डा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें।